घर के कुछ सिंपल चीज़ों से आज मैं जो मिठाई बनाऊँगी, ये ना सिर्फ़ काफ़ी हेल्दी होगा, बल्कि इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा कि आप हलवाई वाली मिठाई भी भूल जाएँगे। तो यहाँ पे मैं आधा कप जितना आटा और आधा कप बेसन को इस छलनी में डाल के अच्छे से छान लूँगी। ये मैंने गेहूँ का आटा ली है और इन दोनों को ऐसे अगर पहले ही थोड़ा छान लेंगे तो इसमें कोई भी गुडलिया नहीं पड़ेगा। तो जब भी आटा या फिर बेसन से आप कोई भी मिठाई बनाएँगे तो ट्राई करना उसे एक बार ऐसे छान के ले, इससे मिठाई बहुत ही स्मूथ बनेगा। अब इस कढ़ाई में मैं एक चम्मच जितना घी डालूँगी और इसमें मैं कुछ ड्राई फ्रूट रोस्ट कर लूँगी। तो ये मैंने एक बड़ी चम्मच जितना पंपकिन सीड ली है, एक बड़ी चम्मच मगज और एक बड़ी चम्मच सनफ्लावर सीड। इनमें से अगर आपके पास कोई भी चीज़ ना हो तो आप सिर्फ़ मगज भी डाल सकते हैं। और डालूँगी थोड़ी सी पिस्ता और थोड़ी सी बादाम और काजू भी मैंने ली है। तो इन सब का क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं या फिर किसी को एकदम से स्किप भी कर सकते हैं। मैं आज इसमें किशमिश नहीं डाली है, लेकिन आप चाहे तो वो भी डाल सकते हैं। फिर उसे अलग से थोड़ा सा भून के छोटे छोटे टुकड़ों में काट के लेना। तो अभी इसे लो फ्लेम पर थोड़ी देर चलाते हुए भून लेंगे। इन सब का कलर हमें बहुत डार्क करना नहीं है यहाँ पे, बस हल्का सा भून लेंगे तो इसमें जो मॉइस्चर है वो खत्म हो जाएगा और मिठाई को हम काफी दिनों तक स्टोर कर पाएँगे। और साथ में घी में थोड़ा सा भूनने से इसका टेस्ट भी बहुत ज्यादा बढ़िया हो जाएगा। तो देखिए, इन्हें मैंने करीबन तीन से चार मिनट ही भून ली है और अभी इसमें से बहुत बढ़िया एक खुशबू भी निकल रहा है। तो अभी ये सारे ड्राई फ्रूट्स को मैं इस मिक्सी के जार में डाल दूँगी और पूरा ठंडा होने के बाद इसे दरदरा सा पीस लूँगी। पीसते समय आप मिक्सी को पल्स मोड पे ही चलाना, नहीं तो इसका पेस्ट बन जाएगा। और इसी कढ़ाई में फिर से दो चम्मच जितना घी डालूँगी। तो बहुत ज़्यादा घी इसमें डालना नहीं होगा, लेकिन इसे आप घी से ही बनाना, तेल से मत बनाना, क्योंकि घी से इसका टेस्ट भी बढ़िया होगा और सेल्फ लाइफ भी ज़्यादा होगा। तो घी थोड़ा सा मेल्ट होते ही इसमें मैं ये आटा और बेसन की मिक्सचर को डाल दूँगी और लो फ्लेम पर ही इसे भी मैं थोड़ी देर भून लूँगी। तो घी के साथ पहले अच्छे से इसे मिलाएँगे और इसे चलाते हुए कुछ देर भून लेंगे। तो जैसे जैसे ये भुनेगा, इसमें से थोड़ा बहुत घी रिलीज़ होगा। अगर आप इसमें थोड़ी ज़्यादा घी डालेंगे, मतलब एक दो चम्मच अगर ज़्यादा डालेंगे तो ये भूनते भूनते लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। हालाँकि मैंने इसमें घी कम डाली है तो ये लिक्विड फॉर्म में आएगा नहीं, बस हल्का सा क्रम्बल जैसा होगा। और इसे आप ज़्यादा देर तक छोड़ मत देना, क्योंकि ये बेसन और आटा बहुत जल्दी से जलने लगता है। तो थोड़ी थोड़ी देर में ऊपर नीचे करते हुए इसे चलाते रहना। ये देखिए, अभी टेक्सचर इसका काफी चेंज हो चुका है और पूरा लिक्विड फॉर्म में तो नहीं, लेकिन देखिए क्रम्बल जैसा भी बन रहा है और खुशबू भी अभी बहुत अच्छी सी निकल रही है। तो अभी इसमें मैं एक चौथाई कप नारियल का बुरादा और एक चौथाई कप मतलब चार चम्मच जितना सूजी डाल दूँगी और इन्हें भी अच्छे से इसके साथ मिलाते हुए थोड़ी देर भून लूँगी। फ्लेम को आप यहाँ पे भी लो पर ही रखना, क्योंकि सूजी और नारियल का बुरादा भी बहुत जल्दी से भून जाएगा। अगर नारियल का बुरादा आपके पास ना हो तो सूखे नारियल को थोड़ा सा कद्दूकस करके भी यहाँ पे ले सकते हैं, तभी उसे भी थोड़ा सा भून के ही लेना। तो देखिए, और तीन चार मिनट में ही ये सारे चीजें अच्छे से भून चुका है। तो अभी फ्लेम को बंद करके इसे मैं निकाल लूँगी और इसे हल्का सा ठंडा कर लूँगी। लेकिन इसे आप कढ़ाई में ही छोड़ मत देना, क्योंकि कढ़ाई अभी काफी गर्म है। अगर इसी में ही छोड़ देंगे तो ये जल सकता है। तो तब तक यहाँ पे मैंने चीनी ली है, तो चीनी को पूरा एक कप लिया नहीं है मैंने, मतलब ये तीन चौथाई कप है। तो पीसने के बाद ये लगभग एक कप बन जाएगा, क्योंकि चीनी पीसने के बाद इसका वॉल्यूम थोड़ा बढ़ जाता है। और इधर देखिए, ये ड्राई फ्रूट्स को भी मैंने बिल्कुल ऐसे दरदरा सा पीसा है। तो इसका यहाँ पे पूरा पेस्ट बनाना नहीं है, थोड़ा सा इसका क्रंच लड्डू में बहुत बढ़िया लगेगा। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स को भी इसमें मैं डाल दूँगी और साथ में डालूँगी ये पीसी हुई चीनी। अगर आप ऑलरेडी पाउडर चीनी ले रहे हैं तो एक कप लेना और साथ में डालूँगी एक छोटी चम्मच कुटी हुई इलायची। आप यहाँ पे इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे मैं अच्छे से पहले मिला लूँगी। ये मिक्सचर को अभी पूरा ठंडा आप मत करना, थोड़ा गर्म रहते ही इसमें चीनी डाल के मिला लेना। इससे क्या होगा, चीनी हल्का हल्का सा मेल्ट होगा तो इसमें बाइंडिंग बहुत अच्छी आएगी। पूरा ठंडा अगर कर देंगे तो ये लड्डू बंधेगा नहीं, मतलब हाथों से छू सके इतना ही ठंडा इसे करना है। तो देखिए अभी इसमें बाइंडिंग थोड़ा कम लग रहा है, तो इसमें मैं एक चम्मच जितना घी और डालूँगी और अच्छे से मिला लूँगी। चाहे तो आप यहाँ पे एक दो चम्मच गर्म दूध भी डाल सकते हैं, लेकिन तब भी इसका सेल्फ लाइफ थोड़ा सा घट जाएगा। तो अभी देखिए इसमें बाइंड बहुत अच्छे से हो रही है। तो अभी थोड़ा थोड़ा मिक्सचर को हाथों में लेकर अच्छे से दबा दबा के लड्डू बना लेंगे। इसमें आप थोड़ा सा सूजी जरूर डालना, क्योंकि सूजी से ही ये लड्डू बहुत ही दानेदार बनेगा। और इतने से मिक्सचर में मेरा करीबन मीडियम साइज की 10-12 लड्डू बन जाएगा। तो दोस्तों, बेसन के लड्डू तो आपने बहुत खाई होगी, लेकिन एक बार ये बेसन आटे का लड्डू बनाकर देखना, ये भी आपको बहुत बढ़िया लगेगा। और मुझे बताना जरूर ये आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।